हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग सिक्सटी सिक्स bpsc का जो री एग्जाम हुआ था उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखेंगे। तो चलिए हिस्ट्री से रिलेटेड प्रश्न को देखते हैं। आज का पहला प्रश्न है, प्रथम मानव जीवाश्म भारत के किस नदी घाटी से प्राप्त हुआ? तो यह नदी घाटी के बारे में पूछ रहा है कि जो मानव के जीवाश्म होते हैं वो किस नदी घाटी से प्राप्त हुआ है। तो दोस्तों नर्मदा घाटी से यह प्राप्त हुआ है। इसका सही आंसर सी हो जाएगा। नर्मदा घाटी सबसे प्राचीन नदी घाटी मानी जाती है। और एक बुक है Narmada valley, Narmada valley culture and civilization, इसमें नर्मदा घाटी के निकट जो है मानव खोपड़ी का पाँच से छह लाख पुराना जीवाश्म का उल्लेख किया गया है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। भारत में पहले साम्राज्य की स्थापना, जो भारत का सबसे पहला साम्राज्य था वो किस शासक के द्वारा किया गया था? तो भारत का जो पहला बृहद समाज था वो था मौर्य साम्राज्य, और मौर्य साम्राज्य का स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने किया था और यह जो है 322 ईस्वी पूर्व किया था। दोस्तों मौर्य साम्राज्य जो है भारत में एक सौ सैंतीस वर्षों तक शासन किया और मौर्य साम्राज्य का सबसे प्रतापी शासक अशोक था और सबसे अंतिम शासक कौन था? बृहदत्त। दोस्तों कनिष्क जो है कुषाण वंश से संबंधित था और चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य गुप्त, गुप्त वंश से संबंधित था। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। बुद्ध की प्राचीनतम मूर्ति या प्रतिमा किस शैली में प्राप्त होती है? तो दोस्तों सबसे प्राचीन मूर्ति जो है बुद्ध की गंधार शैली में प्राप्त होती है। चलिए गंधार शैली के बारे में कुछ फैक्ट को जान लेते हैं। तो गंधार शैली जो है हिंद यूनानी शैली थी, यानी ये दोनों का मिक्सचर था। इसमें जो विषय वस्तु थी वो तो भारतीय थी, लेकिन जो कला थी वो यूनानी या फिर रोमन थी। दोस्तों जो कनिष्क का काल था, कुषाण वंश के राजा कनिष्क, उनके काल में गंधार शैली का सबसे अधिक विस्तार हुआ और भरहुत एवं सांची का स्तूप, कौन सा? भरहुत एंड सांची का जो स्तूप था उनमें गंधार शैली के को देखने को मिलता है। अगला देखते हैं प्रश्न, किस अभिलेख में कलिंग विजय का वर्णन है? तो दोस्तों इनमें से किसी में कलिंग विजय का वर्णन नहीं है, तो इसका आंसर ऑप्शन ई हो जाएगा, नन ऑफ द अबव। दोस्तों कलिंग विजय का वर्णन अशोक के तेरहवें शिलालेख में मिलता है। कौन से शिलालेख? तेरहवें शिलालेख में मिलता है। और इसके अनुसार इसका, इसके अनुसार अशोक ने अपने जो राज्याभिषेक था उसके आठ वर्ष बाद जो है कलिंग युद्ध लड़ा था, जो कि दो सौ इकसठ बीसी में था। और इस युद्ध के बाद ही अशोक ने धम्म नीति को अपनाया। धम्म अर्थात अहिंसा एवं सत्य प्रेम की नीति। चलिए आगे के प्रश्न को देखते हैं। सन 1565 में कौन सा प्रसिद्ध युद्ध लड़ा गया था? तो सन 1565 में तालीकोटा का युद्ध लड़ा गया था। दोस्तों, तालीकोटा के युद्ध को राक्षस तंगड़ी, क्योंकि यह राक्षस तंगड़ी नामक जगह पे ही हुआ था, इसलिए राक्षस तंगड़ी या फिर बन्नी हट्टी के भी युद्ध कहा जाता है। इसका अन्य नाम ये है। दोस्तों, जो तालीकोटा का युद्ध था वो विजयनगर साम्राज्य एवं दक्कन के राज्य के बीच था। दक्कन के शासकों के बीच था, जिसमें विजयनगर की हार हो गई एवं दक्कन के राज्य में जो गोलकुंडा, विजय बीजापुर ये सब मिलके लड़े थे, उन लोगों ने जीता। दोस्तों आगे चलते हैं। पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? 21 अप्रैल 1526 को। यह जो है बाबर एवं इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था और इसमें बाबर की जीत हुई थी, इसमें बाबर विजय हुआ था। दोस्तों पानीपत का द्वितीय युद्ध 5 नवंबर 1556 को हुआ था और यह अकबर एवं हेमू के बीच हुआ था और इसमें अकबर विजय हुआ। इसी प्रकार दोस्तों जो पानीपत का तृतीय युद्ध था, थर्ड, ये 14 जनवरी 1776 को हुआ, सत्रह सौ एक, सॉरी, सत्रह सौ इकसठ को हुआ और इसमें मराठा और अफगान के बीच हुआ था ये। इसमें मराठों की हार हुई थी और अफगान शासक जीत गए थे। चलिए, जो खानवा खानवा का युद्ध था ये भी बाबर एवं राणा सांगा के बीच हुआ था और इसमें बाबर की जीत हुई थी। चलिए आगे चलते हैं। सल्तनत काल में सार्वजनिक वितरण प्रणाली किसने प्रारंभ किया? तो दोस्तों सार्वजनिक वितरण प्रणाली अलाउद्दीन खिलजी ने प्रारंभ किया था। अलाउद्दीन खिलजी खिलजी वंश से संबंधित था और इन्होंने ही बाजार नियंत्रण प्रणाली भी शुरुआत की थी। इसके अतिरिक्त घोड़ा दागने एवं सैनिकों का हुलिया लिखने की भी इन्होंने प्रथा शुरुआत की थी। इसके अतिरिक्त जो एक वित्त विभाग था दीवान मुस्तखराज, उस, उसका भी प्रारंभ अलाउद्दीन खिलजी ने किया था, दीवान मुस्तखराज। दोस्तों सिकंदर लोदी लोदी वंश से संबंधित था और इसने 1504 में आगरा शहर की स्थापना की थी।
इसके अतिरिक्त सिकंदर लोदी ने भूमि भूमि मापने का जो पैमाना था गजे सिकंदरी उसको भी लागू किया। इसके अतिरिक्त सिकंदर लोदी गुलरुखी नामक शीर्षक से फारसी की कविताएं लिखा करता था। दोस्तों मोहम्मद बिन तुगलक तुगलक वंश से संबंधित था और इसका एक अन्य नाम जूना खां भी था। दोस्तों मोहम्मद बिन तुगलक ने एक कृषि विभाग की स्थापना की थी जिसे, जिसका नाम अमीर कोही था। फिरोज शाह तुगलक भी तुगलक वंश से संबंधित था। इन्होंने तीन विभाग की स्थापना की थी। दीवान बंदगान जो कि दासों के देखभाल के लिए था, दीवान खैरात यह दान विभाग था, और दीवान इस्तिहा इस्तिहाक यह एक पेंशन विभाग था। अगले प्रश्न को देखते हैं। दीन इलाही किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? दोस्तों दीन इलाही अकबर के द्वारा प्रारंभ किया गया था। अकबर ने इसका शुरुआत पंद्रह सौ बिरासी में किया था। दोस्तों दीन इलाही में सभी धर्म धर्मों के विचारों को शामिल किया गया था। आगे चलते हैं कि अकबर का जो कार्यकाल था, अकबर का पूरा कार्यकाल 1526 से 1556 से 1605 था। और अकबर ने कुछ अन्य प्रमुख कार्य भी किए थे जो हम अक्सर एग्जाम में देखे जाते हैं, जैसे दास प्रथा का कब समाप्त हुआ था। दास प्रथा दास प्रथा उन्होंने पंद्रह सौ बासठ में समाप्त कराया। इबादत खाना की स्थापना, इबादत खाना की स्थापना 1575 में। इसी प्रकार मजहर की घोषणा पंद्रह सौ उनासी में किया। चलिए जहांगीर के बारे में देखते हैं तो जहांगीर ने अपने न्याय की जंजीर के लिए फेमस था। वहीं शाहजहां के काल को स्थापत्य कला का स्वर्णयुग कहा जाता है। अगला प्रश्न को देखते हैं। अष्ट प्रधान मंत्री परिषद किसके राज्य प्रबंधन में सहायता करती थी? दोस्तों अष्ट प्रधान जो था वो शिवाजी के दरबार में था और यह शिवाजी का एक सलाहकार परिषद था। शिवाजी ने अपने शासन के कार्यों को सुचारू रूप से चलाने हेतु आठ मंत्रियों का एक परिषद का गठन किया था। और दोस्तों इससे बहुत तरह के सवाल पूछे जाते हैं, जैसे अष्टप्रधान में पेशवा होता था, सुमंत होता था, अमत होता था। तो बोला जाता है कि, पूछा जाता है कि पेशवा क्या होता था, तो हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट देख लेते हैं। जैसे पेशवा प्रधानमंत्री को बोला जाता था, सुमंत विदेश मंत्री होता था मतलब फॉरेन मिनिस्टर, अमत राजस्व मंत्री, और सरे नौबत जो सैन्य विभाग का प्रधान होता था वो सरे नौबत होता था। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगला, अगले क्लास में हम नेक्स्ट इतिहास के प्रश्न को देखेंगे।